धनबाद अभिभावक संग का तीसे चरण के दूसरे दिन मौन धर्णा दिया गया सिक्षा संक्षोधन अदिनियम लागू करने की मांग धनबाद के रंदीर वर्मा चौफ पर आज मंगलवार को जीला अभिभावक संग के बैनर तले मौन धर्णा दिया गया जिसमें जारकन सिक्षा नियाधिकरन संक्षोदन अधिनियम 2017 को लागू करने की मांग की गई मौके पर संग के कैप्टन सहाय बताएं कि जारकन सिक्षा नियाधिकरन संक्षोदन अधिनियम 2017 को वश 2019 से लागू करना था परंतु जारकंट सरकार और अधिकारियों की सिक्षा के प्रतियुदासे इंता तता लापरवाही आधिनियम को लागुन नहीं कर रही है जिससे नीजी स्कूल संचालों को का मनोबल काफी बड़ा हुआ है तता अभिभावकों एवं छात्रों का लगातार सोशन कर रही है सरकार की विफलताओं से अवगत कराया जा सके साथी सरकार और उनके नुमाइंदों की आख खुले तता अधिलियम को लागु कराया जा सके सरकार के खिलाफ हम लोग उनके सारे प्रांचे यह लोग है जो लगतार अभावकों को पर्चारी कर रहे है और एक तरह का मानतिक टेकर डाल रहे है कि आप लोग हर तरह का सीज सनु दिया जाए कैसा कि सभी लोग जानते हैं ज़ार करन में अपनी सिक्षा कानून है और उस कानून को लागु करना करवाना यह सरकार का यह फर्द है और यहां के समयदानिक अस्तान पर बैठे हुए लोगा हुटा भी काम है सद लगतार आपके द्वारा आवाज लगाया जारा फिर भी प्राइबिट अस्कूल है जो अपने मनमानी नहीं मान रहे है अपने इसके लिए रख्या यही सोचे वाली बात है कि आखिल क्यों प्राइबिट इसकूल बात नहीं मात है कहीं नहीं कहीं इसका अस्तान पर बैठे हुए लोगों किसा प्ली भगत है कोही न कोई गवणड़ी को जरूर है या जो जंका सोचे गी कि क्या बात है जाए वो सरकार हो या फिर बाकी आफिसर्ज हो आफिसर्ज जो आप देखिए आज भी लर्माद पबिक स्कूल या कोईना डेवी स्कूल ये लोग दीज के वज़े बच्चों का नाम कर रहे हैं क्वालिटी ओवन फ्रेश जो बच्चों की सिहत से करें प्यार वो क्वालिटी ब्रेट से कैसे करें इनकार हमारा पता है आरा मोड रेलवे गेट नंबर एक धनबाद मोबाइल नंबर 7004067520